दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर एक हिंदी का बेहतरीन टेस्ट लगाने वाले हैं। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न दिया गया है कि प्रत्ययन के आधार पर, ये कह सकते हैं प्रयत्न के आधार पर ला किस प्रकार की ध्वनि है। यहाँ पर ला शब्द पूछा है, ला। याद रखिए जब ला बोलते हैं, ला बोलते हैं तो जीभ आपकी पीछे को मुड़ जाती है और आपके तालु को स्पर्श कर जाती है। ऐसे को पीछे को देखो, हमने बताया पीछे को जीभ मुड़ जाती है, अर्थात पीछे अर्थात पार्श्विक, क्या बोलेंगे इसे, पार्श्विक व्यंजन बोलते हैं। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, पार्श्विक। ठीक है, वहीं पर अगर बात करें प्रकंपित, ऐसा होता है प्रकंपित, जिसे हम लोग लुंठित बोल देते हैं, लुंठित बोल देते हैं ना, तो लुंठित आपका होता है रा। याद रखिए एक ही ऐसा व्यंजन है जो आपका पार्श्विक है और एक ही व्यंजन जो आपका है लुंठित, वो आपका रा है। दो पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है, कौन सा शब्द आपका है अमात्रिक है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, कलरो। ठीक है, अमात्रिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि निम्न में से प्राण या महाप्राण वर्ग है। महाप्राण, देखिए महाप्राण क्या होते हैं। महाप्राण प्रत्येक वर्ग के द्वितीय व चतुर्थ तथा ऊष्म वर्ण सा सा सा, ये आपके होते हैं महाप्राण। अभी यहाँ पर काफ़ी बच्चे वर्ग नहीं समझ पा रहे हो तो आपको बता दें, जैसे होता है का, खा, गा, घा और अंगा। ठीक है, ये का वर्ग है। यहाँ पर प्रत्येक वर्ग का द्वितीय और आपका चतुर्थ, या कह सकते हैं सम स्थान जो होते हैं वो आपके महाप्राण में आते हैं। देख लीजिए महाप्राण आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, थ्री का ऑप्शन, तो थ्री का ऑप्शन आपका यहाँ पर था हो जाएगा। थोड़ा सा तो आपको देखना पड़ेगा वर्णमाला में, जवाब आपका हो जाएगा यहाँ पर था। ठीक है, और वहीं पर अगर बात करें अल्पप्राण, तो अल्प प्राण क्या हो जाएंगे, विषम स्थान वाले हो जाएंगे और अंतःस्थ वर्ण हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि हिंदी शब्दकोश में अंक और आहा किस वर्ण के साथ आता है। तो अंक और आहा किस वर्ण के साथ आता है, याद रखिएगा, अंक और आहा किस वर्ग, किस वर्ण के साथ आता है। तो ये आपके आते हैं, आपके इसमें आते हैं। ठीक है, आ वाले में आते हैं, बी नंबर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, जो कि हमेशा और हर एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि छह वर्ण किसके योग से बना है। हमने बताया था कि चार आपके संयुक्त व्यंजन होते हैं, उसमें से जो छा होता है, ये छा, ये भी आप कह सकते हैं एक संयुक्त है, और कौन-कौन से वर्णों से मिलकर बना हुआ है। तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा, फाइव का।
चलिए फाइव का ऑप्शन राइट, यहाँ पर आपका जवाब ए नंबर हो जाएगा। का धन सा के योग से आपका छा बनता है, ठीक है, का धन सा के योग से आपका छा बनता है। त्रा की बात करें, त्रा एक होता है ना, कौन सा, ये वाला त्रा, ये आपका जो बनता है वो ता धन रा के योग से बनता है, ठीक है। एक ज्ञा होता है, ज्ञा, ज्ञा जो बनता है वो जा धन या के माध्यम से बनता है। और एक सरा होता है जो परिश्रम वाला, ठीक है, वो आपका होता है सा धन रा से बनता है, ठीक है। चारों आपके हो गए। चलिए, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई बताइए। भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई कौन सी है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब सिक्स का क्या हो जाएगा? भाषा की जो सार्थक लघुत्तम इकाई होती है वो ध्वनि होती है, याद रखिएगा ध्वनि, ठीक है, सी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा वर्ण अल्प प्राण व्यंजन है? इनमें से कौन सा वर्ण अल्प प्राण है? अभी हमने अल्प प्राण बताया था, जो विषम स्थान होते हैं एक तीन पाँच, है ना, और एक तीन पाँच में जो आपको दिखाई देगा वो आपका देख सकते हैं चा वर्ग, जो कि पहला ही स्थान आपको आ गया है, ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? स्पर्श व्यंजन नहीं है, स्पर्श व्यंजन नहीं है। स्पर्श व्यंजन होते क्या हैं? स्पर्श व्यंजन की संख्या आपकी 25 होती है, का से लेके माँ तक, ठीक है, स्पर्श व्यंजन में आते हैं। और यहाँ पर जो जवाब हो जाएगा 11 का ऑप्शन राइट, वो आपका डी हो जाएगा या। ये स्पर्श व्यंजन में नहीं आता है, यह अंतःस्थ व्यंजन में आता है। अंतःस्थ व्यंजन की संख्या चार होती है, या, रा, ला, वा होती है, ठीक है। सभी लोग वीडियो को लाइक करिए एक बार, मजा आ जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि या, रा, ला, वा व्यंजनों को कहते हैं। इसका जवाब तो आपको अभी तुरंत हमने दिया है कि या, रा, ला, वा, अर्थात ऐसे व्यंजन जिनको बोलने में पेट के अंदर से आते हुए शब्द प्रतीत होते हैं उनको अंतःस्थ व्यंजन कहते हैं। जवाब हो जाएगा बी नंबर, यहाँ पर अंतःस्थ व्यंजन। चलिए बहुत अच्छे स्कोर है आप सब लोगों का। चलिए निम्नलिखित में से दंतव्य वर्ण कौन है? दंतव्य वर्ण, यहाँ पर दंतव्य वर्ण पूछा गया है दस नंबर में। और दंत अर्थात जो आपकी जीभ होती है वो दांत से स्पर्श करती है। ता, था, दा, धा, ता वर्ग वाले जितने भी होते हैं, ता, था, देखिए जीभ आपकी तालु की स्पर्श कर रही है, अर्थात आपका ता हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? घा का उच्चारण स्थान, जो घा है, घा का उच्चारण स्थान आपका हो जाएगा कंठ हो जाएगा, ठीक है, कंठ हो जाएगा। का वर्ग बोलने में कंठ आपका ज़्यादा वाइब्रेट करता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अर्धस्वर कहलाता है। देख लीजिए कितना लाजवाब क्वेश्चन है, अर्धस्वर कहलाता है, अर्धस्वर। और याद रखिएगा जो अर्धस्वर है वो आपका कौन सा है?
चलिए यहाँ पर सही जवाब अर्धस्वर हो जाएगा ए नंबर आपका या। जो या है ये आपका क्या है, ये आपका अर्धस्वर में आता है, ठीक है, अर्धस्वर में आपका आता है जो आपका या है, ठीक है। और एक और होता है वा, ठीक है, या और वा ये दो आपके हैं जो अर्धस्वर कहलाते हैं, ठीक है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको अगला दिया गया है, जो कि अभी हमने थ्योरी आपको बताया था कि महाप्राण ध्वनियाँ व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित हैं। महाप्राण जो ध्वनियाँ होती हैं वो कौन-कौन से स्थान पर आती हैं, अभी हमने डायरेक्ट आपको जवाब दिया था कि जो आपकी सम स्थान रखते हैं, अर्थात अर्थात दूसरा और चौथा सम स्थान में दूसरा और जो चौथा होता है वह महाप्राण कहलाता है। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? ऊष्म व्यंजन उनको कहते हैं जिनको बोलने पर मुंह से ऊष्मा ज़्यादा निकलती है। अगर आप हथेली भी लगाएंगे अदर वर्ण की तुलना में उसमें ऊष्मा ज़्यादा निकलेगी। ऐसे वर्ण को बोलकर देखिए और जवाब आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, सा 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 और हा, ये आपके ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का और आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को क्या कहते हैं? सिर्फ श्वास का प्रयोग किया जाए, सिर्फ श्वास को प्रयोग करते हैं उन्हें हम लोग अघोष बोलते हैं। क्या बोलते हैं उन्हें? अघोष बोलते हैं। याद रखिएगा सघोष और अघोष, ये भी आपको पढ़ना होगा। ए नंबर आपको हो जाएगा अघोष। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि कौन कंठ, कौन सा वर्ण कंठ मतलब ओष्ठ नहीं है, सॉरी, कौन सा वर्ण ओष्ठ नहीं है। ओष्ठ कौन होते हैं आप समझिए, जिनको बोलने में दोनों ओठ आपस में स्पर्श करते हैं उनको ओष्ठ बोलते हैं। अब यहाँ पर ऐसा कौन सा वर्ण है जो ओष्ठ नहीं है? तो माँ, बा और आपका उ, ये होते हैं, लेकिन आ, आ जो आप है वो आपका ओष्ठ नहीं है। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला है अल्प प्राण ध्वनियां के समूह कौन है? अल्प प्राण ध्वनि, और अल्प प्राण ध्वनि जो अभी हमने बताया था जो विषम स्थान होते हैं, बस विषम स्थान आपका कौन सा है यहाँ पर? तो देख सकते हैं जो चा, जा, या, ये आपका विषम स्थान है। ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। चलिए, वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है, वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है क्या? तो वर्ण का अर्थ रंग होता है, जाति होता है और अक्षर होता है, लेकिन आकाश नहीं होता है। जवाब आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन वर्ण घोष नहीं है? घोष नहीं है, ठीक है, घोष। अब यहाँ पर घोष और अघोष आपको पढ़ना पड़ेगा। जैसे कि अघोष जो होता है उसको प्रत्येक वर्ग के प्रथम और द्वितीय वर्ण होते हैं, और सघोष जो होता है वो प्रत्येक वर्ग के तृतीय, चतुर्थ और पंचम वर्ण होते हैं, ठीक है, एवं सभी स्वर होते हैं वो सघोष में आते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपका जवाब 19 का हो जाएगा आपका बी नंबर, जो ता है, ता ये आपका घोष नहीं है, ये आपके सघोष में आता है। अभी हमने बताया था कि सघोष जो होते हैं वो प्रथम और द्वितीय होते हैं, तृतीय, चतुर्थ और पंचम वर्ण जो होते हैं वो आपके घोष ये कह सकते हैं सघोष में आते हैं। इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पर कि किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है, किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है। तो अनुस्वार किसे कहते हैं? ये कहते हैं स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनियाँ, स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनियों को हम लोग अनुस्वार कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है कि किस शब्द में ऋषि स्वर नहीं है, किस शब्द में ऋषि स्वर नहीं है? कृपा, कृष्णा, दृष्टि। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है और लॉक करते हैं ऑप्शन डी को। यहाँ पर रिवाज में कोई भी प्रकार का ऋषि आपका नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं? कंठ ध्वनियाँ अभी हमने आपको बताया था कि जिनको बोलने में कंठ आपका ज़्यादा वाइब्रेट करता है, ज़्यादा वाइब्रेट करता है, अर्थात यहाँ पर देख सकते हैं का, खा, गा, घा जो भी है, ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। ओ औ किस प्रकार के वर्ण है? ओ औ, ओ और औ ये जो आपके वर्ण हैं ये आपके कंठोस्थ में आते हैं। कंठ और ओठ, याद रखिए कंठ और ओष्ठ से, कंठ मतलब का वर्ग और ओष्ठ मतलब पा वर्ग, तो ये दोनों को मिलाने से ही आपके बनते हैं कौन? आपके कंठोस्थ बनते हैं ओ और औ, ठीक है, ऑप्शन आपका डी वहां पर हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से ओष्ठ ध्वनि नहीं है, ओष्ठ ध्वनि नहीं है। ओष्ठ हमने बताया था दोनों ओठ आपस में मिल जाएं उन्हें ओष्ठ बोलते हैं, पा फा बा भा में, है ना। और यहाँ पर ऑप्शन आपका ये हो जाएगा चा में आपकी ओष्ठ ध्वनि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंदी की तालव्य ध्वनियाँ हैं। तालव्य अर्थात जिसमें से आपकी जीभ तालु को स्पर्श कर लेती है उसे हम लोग तालव्य ध्वनियाँ कहते हैं। और तालव्य ध्वनि यहाँ पर आपकी कौन सी है? तालव्य ध्वनि चा छा जा, देखिए बोलिए चा छा जा झा, जिसमें से आपकी जीभ तालु की स्पर्श करती है। तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है? कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है? अल्प प्राण अभी हमने बताया था कि आपके विषम स्थान जो होते हैं पहला, तीसरा और पांचवा, ठीक है, वो आपकी अल्प प्राण ध्वनि होती है, जो कि ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सही हो जाएगा डी नंबर आपका तावर, ये आपके अल्प प्राण में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी की स्पर्श, घोष, महाप्राण, दंत व्यंजन ध्वनि है, अर्थात ऐसा कौन सा वर्ण है जो स्पर्श व्यंजन भी हो, घोष भी हो, महाप्राण भी हो और दंत भी हो। दंत भी हो। दंत अभी हमने आपको बताया था, इससे एक पॉइंट आपको पकड़ लेना है, डायरेक्ट आंसर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका सी नंबर है ये।
ठीक है, तो ये जो आपका है ये आपका स्पर्श व्यंजन में भी आता है, घोष में भी आता है, महाप्राण में भी आता है और दंत में तो है ही, है ना। दंत में तो देखो ये भी है, लेकिन ये रूल नहीं फॉलो हो रहे हैं, इस प्रकार से सी नंबर यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि हिंदी की स्पर्श घोष महाप्राण ओष्ठ ध्वनि है। यहाँ पर स्पर्श घोष भी हो, स्पर्श हो, घोष भी हो, महाप्राण भी हो और ओष्ठ भी हो। यहाँ पर 28 का जवाब यहाँ पर सही हो जाएगा आपका कौन सा, तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा ए नंबर, जो भा है, भा ये स्पर्श में है, घोष में भी है, महाप्राण भी है और ओष्ठ भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वर संवृत स्वर है। संवृत अर्थात मुंह की आकृति के अनुसार मुंह कितना खुलता है कितना नहीं खुलता है। तो स्वर जो संवृत स्वर है, संवृत स्वर वो आपका है ई, ठीक है, कौन सा है यहाँ पर सी नंबर ई हो जाएगा। अगर आपको नहीं पता है तो थोड़ी थ्योरी आप पढ़िएगा तो आपको ज़रूर यहाँ पर संवृत, अर्ध संवृत, विव्रत, ये लोग ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। अगला है हिंदी की बा ध्वनि है। हिंदी की बा ध्वनि जो आपकी है वो आप किस प्रकार की ध्वनि है, हिंदी की बा ध्वनि। और बा ध्वनि जो आपकी यहाँ पर हो जाएगी तीस को ऑप्शन राइट आपकी ये हो जाएगी ओष्ठ, ठीक है, अभी मैंने दिया था ओष्ठ, अर्थात जब बोलोगे तो दोनों ओठ आपके स्पर्श हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है कि निम्नलिखित में से दंत ध्वनि है, दंत ध्वनि कौन सी है? दंत ध्वनि अर्थात जिसमें से जीभ और दांतों का स्पर्श हो, ता था दा धा। यहाँ पर आपका सही जवाब सी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित ध्वनियों में से कौन सी दंतोष्ठ है? दांत में भी हो और ओष्ठ से भी हो, ठीक है, दंत से भी हो और ओष्ठ से भी हो, वो आपकी ध्वनि कौन सी है? तो याद रखिएगा दांत और ओष्ठ से बनने वाली ध्वनि आपकी निकलती है वह। ये बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही अच्छा प्रश्न आपका है, दंतोष्ठ में आपका आता है वह आता है वह, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित वर्णों में से कौन सा मूर्धन्य ध्वनि का, ध्वनियों का है यहाँ पर, अर्थात ऐसा कौन सा यहाँ पर ऑप्शन है जो मूर्धन्य, मूर्धन्य मतलब होता है जिसको बोलने में अगर थोड़ा सा रुक लिया जाए या समय दे दिया जाए तो उसमें से आपको मूर्छा आ जाएगी। अब मूर्छा आ जाएगी इसका मतलब ये हुआ जैसे आप बोलते हैं टा ठा डा ढा, ये जो वर्ड हैं ये आपके मूर्धन्य में आते हैं, तो तैंतीस का ऑप्शन राइट सही जवाब हो जाएगा, और टा ठा डा ढा ये आपका हो जाएगा तैंतीस का बी नंबर हो जाएगा मूर्धन्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है यहाँ पर सा ध्वनि का उच्चारण स्थान है। सा, जब सा बोलते हो तो काफ़ी तेज सिटकारी निकलती है, ऊष्मा निकलती है। तो ये उसमें तो है ही, साथ में साथ में ये क्या है, ये तालव्य भी है, ठीक है। ये आपके तालु में भी अर्थात चा वर्ग में भी इसे उठाकर रखा जाता है, साथ में ऊष्म भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? देख लीजिए, पार्श्विक व्यंजन आपसे आ गया है, जो कि आपकी इस टेस्ट सीरीज का यहाँ पर एक क्वेश्चन हमने बताया भी था, पार्श्विक कौन होता है, कौन सा होता है, अभी हमने बताया था जो ला है, ला है वो आपका पार्श्विक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर है, कौन सा पश्च स्वर है, पश्च स्वर पूछा गया है, छत्तीस नंबर। यहाँ पर आ, देखिए आपकी जो जीभ है, जीभ में कुछ वर्ण आपकी जीभ के आगे से, जैसे ई, छोटी बड़ी निकलती है ना, वो आपके कुछ जीभ के आगे से निकलते हैं। जैसे आपका छोटा होता है वो आपके कह सकते हैं बीच से निकलता है, और कुछ वर्ण आपके पीछे से निकलते हैं। तो यहाँ पर पश्च स्वर आपका कौन है, बड़ा है, ठीक है। अगला है, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछा है, और भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण होती है, ठीक है, वर्ण होती है, फिर ध्वनि होती है, इस प्रकार से डी नंबर। वर्णमाला कहते हैं किसे कहते हैं भाई? वर्णमाला, वर्णमाला अर्थात वर्णों की एक सामूहिक माला। वर्णों को अगर सुव्यवस्थित ढंग से पिरो दिया जाए, अर्थात वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं, डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि निम्न में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं? कंठ ध्वनि अभी हमने आपको बताया था कंठ से निकलने वाली, अर्थात का खा, यहाँ पर ए नंबर आपका सही हो जाएगा। चलिए, अब तक आप लोगों को यहाँ पर लगभग देखा जाए तो इस चैप्टर को कंप्लीट हो चुका होगा। अब क्वेश्चन रिपीट होंगे, थोड़ी स्पीड में रहेंगे। एक बार आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, सभी लोग, सभी जितने लोग देख रहे हैं सभी लोग वीडियो लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करिए, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर देखिए कि मूर्धन्य व्यंजन अभी हमने आपको बताया था, मूर्धन्य, मूर्धन्य में आपका टा ठा डा ढा ये आपका आता है ना, चालीस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अल्प प्राण कौन से हैं? अल्प प्राण, और अल्प प्राण जो विषम स्थान होते हैं का खा गा घा, देखिए का खा गा, देखो विषम स्थान मिल गया ना, इस प्रकार से बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से नासिक के व्यंजन कौन सा है? नासिक के व्यंजन उन्हें बोलते हैं जिनको बोलने से नाक और मुंह से दोनों से आपकी आवाज़ आती है, ठीक है, इन्हें पंचमा अक्षर भी कहा जाता है। और यहाँ पर बयालीस का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, ये आपका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए आई वर्ण क्या कहलाते हैं? ए आई, जो ए आई हैं ये वर्ण जो होते हैं इनको क्या कहते हैं? इनको कंठ और तालव्य, अर्थात ये कंठ से भी निकलते हैं और तालु से भी निकलते हैं। याद रखिए कंठ के अंतर्गत भी रखते हैं अर्थात का वर्ग में, और तालव्य अर्थात चा वर्ग में भी रखते हैं, अर्थात कंठ तालव्य के अंतर्गत आते हैं आपके ए और ए, ठीक है। सबको पसंद आ रहा होगा, हमें पता है कि सबको ये चैप्टर आता भी है और जिनको नहीं भी आता है उनको भी यहाँ पर कंप्लीट हो रहा होगा। चलिए, हिंदी वर्णमाला में अयोग्यवाह वर्ण कौन से हैं? अयोग्यवाह, और अयोग्यवाह वर्ण जो होते हैं अंक और आहा होते हैं, इनका आपकी वर्णमाला में बोलने के आधार पर प्रयोग नहीं होता, लेकिन लिखने के आधार पर, लेख के आधार पर इनका प्रयोग हम लोग करते हैं। इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निम्न में बताइए कि किस शब्द में द्वित्व व्यंजन है। द्वित्व व्यंजन होता है कि कोई भी शब्द अगर दोहरा जाए, देख सकते हैं यहाँ पर दोहरा शब्द आपको जो है वो ये आपको दिख रहा है ला और फिर से आपका ला, अर्थात द्वितीय व्यंजन आपको दिल्ली में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सा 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 और हा जो व्यंजन है वो आपके कौन से हैं? अभी हमने बताया था सा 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 बोलने में ऊष्मा मिलती है, ऊष्मा निकलती है, और ऊष्मा जो निकलती है उनको हम लोग ऊष्म व्यंजन बोलते हैं, ठीक है। छियालीस को ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी हो जाएगा। आपका ऊष्म तो है नहीं, और ऊष्म को ही हम लोग संघर्षी भी बोलते हैं, ठीक है, याद रखिए ऊष्म को संघर्षी भी बोलते हैं। ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी हैं। नवीन विकसित ध्वनियाँ, और नवीन विकसित ध्वनियाँ जो आपकी हैं वो आपकी कौन सी हैं? खा और गा, रट लीजिएगा, खा और गा, ये आपकी जैसे गजल होता है, है ना, ऐसे शब्द होते हैं जो आपकी नवीन विकसित ध्वनियाँ हैं जो कि अरबी फारसी वर्णों से निकल कर आपके हिंदी वर्णमाला में आई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? कौन सा घोष वर्ण है? घोष और सघोष दोनों ही एक हैं, अघोष आपको कह सकते हैं अलग है। यहाँ पर देख सकते हैं माँ, माँ जो आपका है ये आपके कौन से वर्ण में आता है? पंचम में आता है। और घोष या सघोष हमने बताया था कि तृतीय, चतुर्थ और पंचम वर्ण होते हैं वो आपके घोष होते हैं। यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा। अगला है कौन सा अमानक वर्ण है? कौन सा अमानक वर्ण है? उनचास नंबर। तो याद रखिएगा अमानक वर्ण यहाँ पर आप लोगों ने स्टार्टिंग में देखा होगा, जब कभी भा बना करता था, कुछ इस प्रकार से भा बनता था पहले, है ना, तो ये जो आपका भा है ये अमानक वर्ण है, ठीक है, याद रखिए सी नंबर अमानक वर्ण। इसको वर्णों में नहीं रखा गया था, लेकिन यहाँ पर बाद में इसको वर्ण में रखा गया। आप लोगों ने देखा होगा कुछ इस प्रकार से भा बना हुआ आपको पहले दिखा करता था, वो वाला उस प्रकार से आपका ही ये वाला, ठीक है। नेट में डालिए आपको अच्छा दिख जाएगा अमानक वर्ण क्या होता है। चलिए, का गा जा फा ध्वनियाँ किसकी हैं? अभी नवीन विकसित ध्वनि, साथ में अभी बताया था अरबी फारसी जो ध्वनि होती हैं वो आती हैं, बी नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? हिंदी में आपके मूलतः वर्णों की संख्या जो है वो आपकी कितनी है? तो आपकी बताई गई हैं आपको बावन, ठीक है, बावन होती हैं, आप देखिएगा। चलिए कि छा ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? छा, छा ध्वनि अब आपको हमने बताया था निकाल कर छा जो आपका बनता है वो किस प्रकार से बनता है और ये किसके अंतर्गत आता है, ये संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आता है, ठीक है, सी नंबर हो जाएगा संयुक्त वर्ण। हिंदी शब्दकोश में छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? तो ये आता है का के बाद। छा अभी हमने बताया था का धन सा, बताया था आपको इस प्रकार। तो इस प्रकार छा का जो क्रम आता है सबसे पहले का आता है, का के बाद ही आएगा, अर्थात एक आपका हो जाएगा का के, ठीक है। अगला है ज्ञा वर्ण किन वर्णों के संयोग से बनता है? ज्या या कह सकते हैं ज्ञा। ज्या बोलोगे तो आसानी हो जाएगी, ज्या, ज्या धन या सिंपल से निकल के आता है यहाँ पर। जब भी आपको कभी भी ज्ञा आए उसको ज्या बोला करिए तो दो शब्द आपके यहाँ पर याद हो जाएंगे, ठीक है, बी नंबर आपका हो जाएगा। अगला है अघोष वर्ण कौन सा है? अघोष वर्ण कौन सा है? अघोष, अघोष अभी हमने बताया था पहला और दूसरा वर्ण। यहाँ पर पचपन का जवाब यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा डी नंबर सा, सा आपका हो जाएगा। अगला है घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? घा का उच्चारण स्थान, और घा का उच्चारण स्थान आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा? कंठ से हो जाएगा, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है इनमें से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? देख सकते हैं संयुक्त व्यंजन आपका कौन सा हो जाएगा, तो ये तो तीनों यहाँ पर देख सकते हैं, ये तो आपको है लेकिन आ, मतलब नहीं है। यहाँ पर जो संयुक्त व्यंजन आपका ज्ञ था वही है ना आपका, बी नंबर आपका हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? दंत नहीं है, ता था दा धा ना। तो यहाँ पर ता था दा धा ना है लेकिन टा नहीं है। टा आपके आता है मूर्धन्य में आता है। इस प्रकार से सही जवाब आपका डी हो जाएगा। अगला है जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? याद रखिए जिन शब्दों के अंत में आ आता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे हम लोग बोलते हैं अक्रांत। क्या बोलते हैं? अक्रांत बोलते हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि छा वर्ण किसके योग से, हमेशा क्वेश्चन पूछा गया है इस बार, इसलिए ये रिपीट भी हो रहा है। तो छा वर्ण जो बनता है वो आपके बनता है का धन सा, ऑप्शन आपका यहाँ पर ये हो जाएगा, ठीक है, का धन सा। अगला है हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है? हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है? जब भी ये प्रश्न आए तो इसका जवाब आप लगाइएगा ग्यारह, ठीक है, ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन स्वर नहीं है? कौन स्वर नहीं है? स्वर नहीं है, देख सकते हैं, तो ये भी है, ये भी है, ये भी, लेकिन ये आपका इसमें नहीं है, ठीक है। चलिए अगला है निम्नलिखित में से कौन टा वर्ग नहीं है? टा वर्ग नहीं है, तिरसठ नंबर। और टा वर्ग नहीं है तो जवाब आपका यहाँ पर टा ठा डा अर्थात घा नंबर ये आपका कंठ में आता है, डी नंबर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या बताइए, चौंसठ नंबर। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। चलिए पहला प्रश्न हमसे पूछा है, निम्नलिखित में से उत्प्रेक्षा अलंकार का उदाहरण चुनिए। उत्प्रेक्षा अलंकार, देखिए भाई उत्प्रेक्षा अलंकार आपसे पूछा है तो कुछ हमने आपको पहचान बताया था कि बहुत कठिन नहीं होते हैं, लेकिन अगर थोड़ी सी पहचान अगर आपको पता है तो आप आसानी से दे सकते हैं, है ना। तो देखो काले घटा का घमंड घटा, तो ये घटा वाला ये तो आपका होगा नहीं। फिर दिया है मानो घर ना हो कोई चिड़ियाघर हो, इसका मतलब कह सकते हैं मानो शब्द आपको दिया है, मानो शब्द अर्थात यहीं से आपको पता चल गया कि इसका राइट आंसर आपका बने कौन सा, यहाँ पर आपका बी हो जाएगा, मानो शब्द लगा है, ठीक है। तो वन का जवाब कौन सा आएगा, वन का जवाब बिल्कुल सही है, काफ़ी लोगों के जवाब आ चुके हैं। ऑप्शन यहाँ पर आपका हो जाएगा कौन सा, बी आपका हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए और अगला प्रश्न आपका है, आधा तीतर आधा बटेर होने का अर्थ बताइए। आधा तीतर आधा बटेर, इसको भी हमने काफ़ी अच्छी तरीके से बताया है। आधा तीतर आधा बटेर मतलब कह सकते हैं जो तीतर होता है बटेर होते हैं एक ही प्रजाति के होते हैं, लेकिन इनका आकार छोटा होता है, है ना। बेमेल ढंग, है ना, या बेढंगा होना, ऑप्शन आपका होएगा कौन सा, बी नंबर बिल्कुल सही है, जिसका ऑप्शन बी आ रहा है बिल्कुल सही है, बेमेल या बेढंगा होना ऑप्शन बी बनेगा। अगला प्रश्न आपका दिया है, पैसे से ही आदमी की इज्जत है के लिए निम्नलिखित में से उचित लोकोक्ति का यहाँ पर चयन करना है। चलिए बहुत अच्छे, पैसे से ही आदमी की इज्जत होती है, बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पर देखिए कौन सा आपका हो जाएगा थ्री नंबर में, तो यहाँ पर होता है जर है तो नर नहीं तो खंडहर, है ना, जर है तो नर नहीं तो खंडहर, हमने आपको बताया है। पैसे हैं तो बीबी होगी, पैसा नहीं है तो बीबी भी नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप जैसे अमीर व्यक्ति की बीबी उनको पद से हटने के बाद उन्होंने उनको तलाक, है ना, सुना है कि नहीं सुना है, सुना है ना। तो वही चीज़ हम देखो उदाहरण ऐसा बताते हैं जो आपको हमेशा याद रहे। तो यहाँ पर जर है तो नर नहीं तो खंडहर, है ना, इसलिए पैसा अनिवार्य होता है। यहाँ पर आपका डी हो जाएगा। अगला पूछा गया है, देखिए ज़रूरी नहीं कि जॉब ही पाइए, है ना, लेकिन पैसा अनिवार्य होता है, अपने पढ़ाई का प्रयोग कहीं ना कहीं आप कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, निम्न वाक्यों में से विशेषण संबंधी वाक्य चुनिए। विशेषण संबंधी वाक्य चुनना है, ठीक है। कह रहा है राम अच्छा गाती है, रमा सॉरी रमा है, रमा अच्छा गाती है, आज वर्षा अधिक हुई, सुनैना अच्छा चित्र बनाती है, धीरे धीरे बोलो। तो यहाँ पर देखो रमा अच्छा, ये भी तो सही है। आज वर्षा अधिक हुई, अधिक यहाँ पर कह सकते हैं कम ज़्यादा अधिक हो गई। सुनैना अच्छा चित्र बनाती है, यहाँ पर तीनों में आपके विशेषण है। यहाँ पर कह सकते हैं त्रुटि यहाँ पर ये होना चाहिए कि विशेषण संबंधी यहाँ पर त्रुटि है ना, ऐसा आपको होना चाहिए था, क्योंकि धीरे धीरे यहाँ पर आपका कोई विशेषण नहीं है, इसमें जो आपका है वो क्रिया विशेषण है, इसमें क्रिया विशेषण है, मतलब कह सकते हैं यहाँ पर नहीं शब्द का प्रयोग कर दिए होते तो इसका जवाब हम डी सही कर सकते हैं। इसमें शायद थोड़ी थोड़ी सी प्रश्न में आपकी त्रुटि है, ठीक है, इसका जवाब आपका डी हो जाएगा नहीं लगाकर। अगला दिया है विकल्प जो दिए गए हैं दिशा का बहुवचन। दिशा का बहुवचन क्या होता है, दिशा का बहुवचन क्या होता है भाई? तो दिशा का बहुवचन होता है क्या? फटाफट जवाब दीजिए, दिशा का बहुवचन दिशाएँ होता है, ठीक है। ऑप्शन आपका सी बनेगा, दिशाएँ हो जाएगा। सी नंबर क्लियर है। अगला दिया है, आषाढ़ का एक दिन किसकी रचना है? आषाढ़ का एक दिन किसकी रचना है? हमने आपको बताया था आषाढ़ के दिन एक यात्रा वृत्त है, जो कि आपके कौन थे? आपके मोहन राकेश, जिसका जवाब डी आ रहा है, बिल्कुल सही है, मोहन राकेश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अनुचित जोड़े को छांटना है। कह रहा है डंके की चोट पर स्पष्ट शब्दों में, जहर के पुड़िया धोखेबाज, ये भी सही है, ढेर करना हरा देना, ये भी सही है, तूती बोलना विरक्त होना। तो भाई तूती बोलना ये तो आपका देखिए विरक्त होना ये मेल नहीं खा रहा है। तूती बोलना है ना, बोलते हैं ना कोई अगर किसी के पास कुछ मिल जाता है तो बोलते हैं तूती बोलना बहुत बढ़ा, मतलब बहुत बढ़ा चढ़ा कर बोलते हैं, ऐसे बोलते हैं ना। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि विरक्त होना ये इसका आशय आपका नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द का चयन करना है। चलिए बताइए भाई, यहाँ पर अशुद्ध कौन सा है? देखो हमारे हिसाब से यहाँ पर परमार्थ, महर्षि, आशीर्वाद और सूर्योदय, देखो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन परमार्थ जो होता है वो इस प्रकार से होता है, परमार्थ इस प्रकार से होता है ना, मतलब कह सकते हैं ये गलती आपका थी, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला दिया है, दूर दूर तक विस्तृत था हिम, स्तब्ध उसी के हृदय समान, में कौन सा अलंकार है? नाइन नंबर आपको जवाब देना है। तो यहाँ पर देखो समान है ना, समान शब्द आपको दिया गया है, समान शब्द आपको दिया, दूर दूर विस्तृत था हिम, स्तब्ध उसी के हृदय समान, मतलब हृदय की समानता दिया गया है। यहाँ पर आपका जवाब कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर आपका डी उपमा अलंकार हो जाएगा, ठीक है, उपमा अलंकार। अगला दिया है विलोम शब्दों के अनुचित जोड़े को पहचानना है। अनुचित जोड़े आप बताना है। पहला दिया है लभ्य का अलभ्य दिया है, शेष का शेष दिया है, शिष्ट का परिशिष्ट दिया है। ये तो गलत हो गया भाई, ये गलत हो गया। क्यों? शिष्ट का परिशिष्ट नहीं होता है, शिष्ट का अशिष्ट होता है, ये आपका गलत हो गया। शीर्ष कत्ल होता है, सी नंबर आपका गलत हो जाएगा। अगला दिया है निज उन्नति यह है सबके मूल, मतलब यहाँ पर कौन सा भर दिया जाए, ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाएगा। तो देखो निज भाषा उन्नति है सब उन्नति के मूल, है ना, ये तो पढ़ा है आपने, ये पंक्ति आपने पढ़ा है भारतेंदु हरिश्चंद्र की, निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। अगला दिया गया है पानी शब्द का वचन क्या है? पानी जो आपका है क्या है, पानी क्या है? तो याद रखिए पानी जो है या मटेरियल नाउन जो भी होता है हमेशा एक वचन ही होता है, मतलब कह सकते हैं इसका राइट आंसर कौन लगाएंगे, ए नंबर, सदा एक वचन लगा दीजिएगा, ठीक है। अगला दिया गया है निम्नलिखित में से समानार्थी शब्द कौन सा जोड़ा सही नहीं है। समानार्थी मतलब एक दूसरे के समान आपके हों, देखते हैं कौन सा आपका हो जाएगा। तो देखो दांत का होता है, दांत हो गया, रदन हो गया, है ना, झंडा पताका हो गया, कमल अंब और आपका दिया है। देखो कमल वाला जो आपका अंब दिया है ये आपका गलत हो जाएगा, सी नंबर ये आपका जोड़ा सही नहीं है, अदर आपके सही हैं, ठीक है। अगला दिया है निम्न शब्दों में से सही का चयन करना है। कह रहा है मृदुल, मृदुल, यहाँ पर मधुर और आपका ये मतलब कह सकते हैं चौदह वाले में, चौदह वाले में देखो जो मृदुर तो गलत है, इसका मतलब है ए नंबर आपका हो जाएगा मृदुल, इस प्रकार से हो जाएगा मृदुल, ठीक है, क्लियर है ना, क्लियर है। चलिए अगला दिया गया है, प्रधानमंत्री बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों का दौरा करेंगे, वाक्य में कौन सा काल है? करेंगे, क्या करेंगे? दौरा करेंगे, मतलब कह सकते हैं कि यहाँ पर भूत तो आपका है नहीं है, फिर संभाव्य दिया है, सामान्य वर्तमान तो होगा नहीं, करेंगे क्यों तो मतलब हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा सामान्य भविष्यकाल, ठीक है, सामान्य भविष्यकाल पंद्रह का ऑप्शन आपका बनेगा ए नंबर। अगला दिया है, भारत भारती पुरस्कार इनमें से किसको सबसे पहले दिया गया? भारत भारती पुरस्कार इनमें से सबसे पहले जो दिया गया किसे दिया गया था? याद रखिएगा महादेवी वर्मा, ठीक है, महादेवी वर्मा है। यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर महादेवी वर्मा हो जाएगा। महादेवी वर्मा को भारत भारती पुरस्कार, ठीक है, सबसे पहले दिया गया। ऑप्शन राइट आपको हो जाएगा कौन सा? डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है, नवीनतम शब्द का समानार्थी इनमें से कौन सा है? नवीनतम, नवीनतम शब्द का समानार्थी, यहाँ पर देखिए नवीनतम का मतलब होता है यहाँ पर ग्रह है, नया चांद है, जल है, नहीं। ऑप्शन सी हो जाएगा ताज़ा मक्खन हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? सी नंबर ताज़ा मक्खन हो जाएगा। अगला दिया है, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य का चयन करना है। अशुद्ध वाक्य का चयन करना है अठारह नंबर में। देखिए भाई अठारह नंबर में अशुद्ध वाक्य से पूछा गया है। यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, देखिए वे भारत के भावी प्रधानमंत्री हैं, वह दंड देने के योग्य। देखो ये आपको हमेशा प्रश्न मिलता होगा, वह दंड देने योग्य है, है ना, वो दंड के योग्य है। क्या होता है? वह दंड के योग्य है, मतलब कह सकते हैं कि यहाँ पर गलती कहाँ पर है, बी नंबर आपका हो जाएगा। अगला दिया है, एक रम्य उपवन था नंदन वन सा सुंदर, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? कई बार हमने आपको बताया भी है। देखो यहाँ पर आपको सा शब्द दिया है, सा से ही पहचान आप कर सकते हैं कि सा जो होता है सा सम सी सारी सी हमने बताया है, तो ये आपको होते हैं उपमा अलंकार में, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, ठीक है। अगला दिया गया है, हनुमान ने संजीवनी बूटी से लक्ष्मण के होश लाए, वाक्य में की गई त्रुटि का यहाँ पर बताना है। हनुमान जी, हनुमान ने संजीवनी बूटी से लक्ष्मण को होश लाए, है ना, मतलब कह सकते हैं यहाँ पर जो गलती है वो आपकी कहाँ पर है, तो कारक संबंधी आपकी गलती है। क्या है? कारक संबंधी आपका गलती हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला दिया है, दिए गए वाक्यों में से सही वाक्य आपको बताना है, इक्कीस नंबर सही वाक्य आपका कौन सा हो जाएगा? कह रहा है उस उनका अंग अंग काटा गया, उसका अंग अंग काटा गया, उसका, है ना, उसका अंग अंग काटा गया, यहाँ पर लगाना चाहिए ऑप्शन बी, तो इक्कीस का ऑप्शन आपका बनेगा उसका अंग अंग काटा गया। क्लियर है? क्लियर है। चलिए देखो गयो शब्द होता नहीं है, है ना, इस कारण से आपका हो जाएगा बी नंबर। अगला दिया गया है, कह रहा आपसे स्त्रीलिंग, विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग क्या होता है?
विद्वान का स्त्रीलिंग क्या होता है भाई? तो विद्वान का होता है विदुषी, है ना, बिल्कुल सही है, काफ़ी लोगों के जवाब जी बिल्कुल सही है। विद्वान का होता है विदुषी होता है बी नंबर। अगला दिया है विप्सा, विप्सा अलंकार को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? विप्सा अलंकार, हमने आपको अलंकार का वीडियो बताया था, वहाँ पर इस पॉइंट पर फोकस भी किया था। विप्सा अलंकार का जो दूसरा नाम होता है क्या होता है भाई? तो देखिए ऑप्शन राइट यहाँ पर होता है पुनरुक्ति प्रकाश। क्या होता है? पुनरुक्ति प्रकाश होता है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, मधुशाला किसके द्वारा रचित है? इस प्रश्न को भी आपने कई बार पढ़ा है। मधुशाला, मधुकलश आपने ढेरों पढ़े होंगे, है ना। तो यहाँ पर आपका हरिवंश राय बच्चन, और इनको 1955 में पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार इन्हीं को ही दिया गया था, जो कि जेल वार्डन में क्वेश्चन आपका आया था, है ना। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा हरिवंश राय बच्चन। अगला है, दिए गए वाक्यों में से सही वाक्य आपको बताना है। कह रहा है यद्यपि वह बीमार है तद्यपि वह मेले में गया। तो भाई यहाँ पर 25 वाले में देखेंगे यद्यपि और तद्यपि, है ना, यद्यप और तद्यप बिल्कुल सही होता है, मतलब ये मैच आपको देखना होता है और कुछ नहीं देखना है, ठीक है। अदर देखो यद्यप दिया है फिर यहाँ पर गलत है, है ना, यद्यप के साथ हमेशा तद्यप होता है, ऑप्शन ए आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, रौघड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? रौघड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? इस प्रश्न का जवाब आपको देना है, ठीक है। रौगड़ी बोली कहाँ बोली जाती है, इसका आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा ऑफलाइन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर जीके से है कि विश्व का सबसे बड़ा सागर कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा सागर कौन सा है? यहाँ पर जवाब दीजिएगा, विश्व सब, विश्व का सबसे बड़ा सागर सब लोग जानते हैं, इजी क्वेश्चन है, है ना। यहाँ पर आपका हो जाएगा प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हमने आपको ट्रिक भी बताया था, पैसा, P A I S A, मतलब ये प्रशांत महासागर होता है, ये अटलांटिक महासागर होता है, ये इंडियन ओशियन मतलब कह सकते हैं हिंद महासागर, ये साउथर्न महासागर जो आपका दक्षिण वाला है, और ये जो आपका ए है ये आपका आर्कटिक महासागर, सबसे बड़ा प्रशांत, सबसे छोटा आर्कटिक। क्लियर है। अगला प्रश्न हमसे पूछा है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? बयासी नंबर। चलिए बयासी का जवाब दीजिए, सभी लोग जवाब दीजिएगा बयासी नंबर। तो इसको यहाँ पर कह सकते हैं एक पॉइंट आपको पता होगा, एक पॉइंट होगा कि लगभग 1828 35, ठीक है, इस समय, मतलब कह सकते हैं इसके हिसाब से देखा जाए तो आपका राइट आंसर आपका बनेगा कौन सा भाई? आपका बन जाएगा सी, लॉर्ड इरविन, ठीक है, लॉर्ड इरविन है यहाँ पर बयासी का ऑप्शन आपका बनेगा सी नंबर, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, निम्न में से कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है? संवैधानिक निकाय मतलब जब संविधान बना था उस समय इनका वर्णन नहीं किया गया था, ठीक है, किसका नहीं किया गया था? तो यहाँ पर देखो तिरासी में निर्वाचन आयोग तो है, आपके वित्त आयोग भी है, अंतर्राज्यीय परिषद है, लेकिन राष्ट्रीय सलाहकार परिषद, ठीक है, राष्ट्रीय सलाहकार परिषद ये आपका एक संवैधानिक निकाय नहीं है। जैसे आपका होता है ना, आ, कह सकते हैं योजना आयोग। योजना आयोग भी पहले नहीं था, बाद में इसको लाया गया था। इस कारण कह सकते हैं कि योजना आयोग जो आपकी है है ना, इसका नया नाम नीति नीति आयोग है, वो भी आपके कैसे हैं, सब गैर संवैधानिक हैं, ये संवैधानिक नहीं है, ठीक है, डी नंबर आपका हो जाएगा। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या लगभग है कितनी है, लगभग आपको बताना है, ठीक है। आने वाला डाटा तो बहुत ही कुछ परिवर्तन दे लेकर आएगा, लेकिन यहाँ पर 2011 के अनुसार आपसे पूछा गया है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा लगभग 121 करोड़, है ना, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका दिया गया है, कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा निम्न में से कौन सी है। दिनांक रेखा यहाँ पर पूछा गया है, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कौन सी है। चलिए पचासी नंबर जवाब दीजिएगा, पचासी नंबर यहाँ पर आपसे पूछा गया है, सही जवाब क्या हो जाएगा। चलिए तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो 180 डिग्री देशांतर रेखा है इसे बोलते हैं, ठीक है, टाइम वाली जो आपकी ये कौन सी, सी आपको हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा आपकी कौन सी है, 180 डिग्री देशांतर रेखा है, ठीक है। और ये आपकी जो कह सकते हैं जो 180 वाली आपकी है, ये यहाँ पर कह सकते हैं इसे जो एक महासागर पड़ता है तो वहाँ पर तीन बार इसे ऐसे फोल्ड भी की गई थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, किसने इंडिया गेट पुस्तक लिखी है। इंडिया गेट पुस्तक जो लिखा है किसने लिखा है, छियासी नंबर। चलिए छियासी नंबर जवाब दीजिए, इंडिया गेट नामक पुस्तक किसने लिखी, इंडिया गेट पुस्तक किसने लिखा है। यहाँ पर आपका जवाब सही क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका बनेगा छियासी का ऑप्शन राइट आपका डी, लेसी बो, लेसी फोबर, ठीक है, फोगर, लेसी फोगर हैं। यहाँ पर छियासी का ऑप्शन राइट आपका कौन हो जाएगा, यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए और अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा उत्तम कोटि का कोयला है। उत्तम कोटि का कोयला, देखो कोयले की पहचान क्या होती है, उसके कार्बन का परसेंटेज कितना ज़्यादा है, जिसका कार्बन का परसेंटेज ज़्यादा होगा वही आपका कह सकते हैं उत्तम कोटि का होगा। तो यहाँ पर देखिए सत्तासी का ऑप्शन आपका हो जाएगा एंथ्रासाइट कोयला, ठीक है, जो एंथ्रासाइट कोयला होता है ये आपका सबसे उत्तम कोटि का होता है, ए नंबर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, बगदाद किस नदी के तट पर स्थित है या बसा है? बगदाद, बगदाद किस नदी के किनारे? तो बगदाद जो आपका है वो आपका टाइग्रिस होता है या कह सकते हैं टिग्रिस होता है ना, तो टिग्रिस हो जाएगा, क्योंकि ये तो आपका हो नहीं सकता है नील वाला, नील होता है मिस्र में, है ना, मिस्र, टेम्स, लंदन आपका है, सीन तो ये भी नहीं होगा क्योंकि फ्रांस वाले में है, यहाँ पर भी हो जाएगा टिग्रिस, ठीक है, बी नंबर। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा शास्त्रीय नृत्य या शास्त्रीय नाट्य शास्त्र के सिद्धांतों पर आधारित है? कौन सा शास्त्रीय नृत्य है जो नाटक है जो शास्त्र के सिद्धांत पर आधारित है? शास्त्र के हिसाब से भारतनाट्यम, ठीक है, भारतनाट्यम है। यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा कि शास्त्रीय नृत्य जो नाट्य शास्त्र, ठीक है, नाट्य शास्त्र के सिद्धांतों पर आधारित है, भारतनाट्यम है, ठीक है। अगला दिया गया है पोराग नामक रंगीन त्योहार किसके द्वारा मनाया जाता है?
यहाँ पर पोराग, पोराग नामक रंगीन त्यौहार किसके द्वारा मनाया जाता है? नब्बे नंबर, नब्बे नंबर आपसे पूछा है। यहाँ पर आपका जवाब कौन हो जाएगा नब्बे नंबर में? तो ये आपका होता है एक असम, ठीक है, असम की एक जनजाति है मिसिंग जनजाति। कौन सी? मिसिंग। यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा डी, मिसिंग जनजाति के द्वारा ये मनाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका है, अर्थशास्त्र में मार्केट का अर्थ क्या है? अर्थशास्त्र में जो मार्केट होता है, मार्केट का जो अर्थ होता है क्या होता है? तो यहाँ पर कह सकते हैं अर्थशास्त्र में मार्केट में क्या होता है? विनिमय, है ना। विनिमय का केंद्रीय स्थान क्या होता है? मार्केट ही होता है, ठीक है। वहीं पर सब आपको होता है लेना और देना, ये सब चीज़ कहाँ होते हैं? पैसा दोगे सामान मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ए नंबर, विनिमय का केंद्रीय स्थान। अगला है भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? सिंपल सा जवाब है कि केंद्रीय बैंक जो आपका है वो आपका कौन सा है? तो आपका सबसे बड़ा बैंक या केंद्रीय बैंक जो आपका है आरबीआई बैंक, बैंकों का बैंक आरबीआई, ठीक है। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा आरबीआई। अगला दिया है विश्व का सबसे मूल्यवान चित्र मोनालिसा किसके द्वारा बनाया गया? मोनालिसा किसके द्वारा बनाया गया? यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका कौन हो जाएगा? तो आपका लियोनार्डो दा विंची, है ना, या विंची हो जाता है कभी कभी, या विंची को होता है, वही बात है। तो आपका हो जाएगा विश्व का सबसे मूल्यवान चित्र मोनालिसा जो बनाया गया वो आपकी लियोनार्डो दा विंची के द्वारा। ऑप्शन राइट जिसका भी ए आ रहा है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपका पूछा गया है, भारत में सिविल सर्विसेज के जो संस्थापक थे वो आपके कौन थे? ये प्रश्न आपको हर लेवल में मिलता है देखने को, है ना। चलिए बिल्कुल सही है, चौरानवे नंबर में कुछ लोगों के जवाब आ चुके हैं, तुरंत ही आ गया है। यहाँ पर आपका सिविल सर्विसेज के जो संस्थापक थे वो आपके कौन थे? चौरानवे नंबर। यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, है ना, लॉर्ड कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस। यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा कौन सा? डी हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है ओबरा किसके लिए प्रसिद्ध है? ओबरा ताप विद्युत है, है ना। यहाँ पर ओबरा जो आपका है, ओबरा ये ताप विद्युत अर्थात ऊष्मीय विद्युत केंद्र हो गया, है ना, टर्म आपका हो गया ना थर्मल पावर। ऑप्शन डी ऊष्मीय विद्युत केंद्र अर्थात कह सकते हैं ताप के लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर थर्मल पावर प्लांट आपका है, ठीक है। ओजोन का अधिकतम संकेंद्रण किस परत में पाया जाता है? ओजोन का अधिकतम संकेंद्रण कहाँ पर होता है? मतलब पूछा गया है कि ओजोन परत जो होती है वो कहाँ पर होती है? तो थोड़े थोड़े तो आप पहुँचेंगे, लेकिन हमने आपको बताया जो समताप मंडल होती है, समताप मंडल में ही ओजोन परत आपकी पाई जाती है। ओजोन परत को मापने की इकाई होती है डॉप्सन, ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा बनेगा? डी हो जाएगा समताप मंडल, ठीक है, स्ट्रेटोस्फीयर। अगला दिया है निम्नलिखित में से किस शहर में लिंगराज मंदिर स्थित है? लिंगराज मंदिर है ये आपके कहाँ पर है? चलिए लिंगराज मंदिर, यहाँ पर सत्तानवे का जवाब आपका बनेगा कौन सा? तो ये भुवनेश्वर में है। कहाँ पर है भाई? भुवनेश्वर, ठीक है, भुवनेश्वर, उड़ीसा, भुवनेश्वर। अगला है ओलंपिक झंडे में कितने रंग होते हैं? ओलंपिक झंडे में कितने रंग होते हैं? तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि ओलंपिक झंडे होते हैं इस प्रकार से आपके ऐसे होते हैं, ठीक है, ऐसे होते हैं ना, पांच होते हैं। याद रखिए इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर पाँच हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा है किसका जन्म दिवस संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है?
अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, है ना, तो आपको पता है अहिंसा दिवस महात्मा गांधी, ठीक है, कौन आपके हैं? तो 99 का ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर आपका बनेगा महात्मा गांधी हो जाएगा। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, ठीक है, और लगभग देखा जाए तो अहिंसा दिवस 2007 में मनाया गया था, ठीक है, प्रथम वाला 2007 में मनाया गया था। अगला है भारत में फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स से संबंधित है। भारत में फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स से संबंधित है, कौन सा संबंधित है? यहाँ पर बुद्ध अंतर्राष्ट्रीय परिपथ, अंतर्राष्ट्रीय परिपथ हैं, ये आपके फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स से संबंधित ऑप्शन आपका यहाँ पर डी हो जाएगा। नया प्रश्न है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। अगला यहाँ पर आपके दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं, इनको देख लीजिए, शायद रीजनिंग के क्वेश्चन आ गए हैं, चलिए इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है दो एक zero point five, zero point two five, यहाँ पर कह रहा है इसकी अगली श्रृंखला कौन सी हो जाएगी। चलिए भाई इसमें से भाग दीजिएगा, अगर आप भाग देंगे एक दूसरे का भाग दीजिए, क्योंकि इस श्रृंखला पॉइंट में आ रही है, इसका मतलब कह सकते कम होती जा रही है, कहीं ना कहीं देखा जाए तो इस श्रृंखला में भाग देना है। कैसे भाग देना है? दो में, दो में अगर दो का भाग देते हैं तो आपका एक आएगा, है ना, आ गया। एक में अगर दो का भाग देंगे, एक में अगर दो का भाग देंगे तो पॉइंट जीरो फाइव आएगा। जीरो पॉइंट फाइव में अगर दो का भाग देंगे तो जीरो, कह सकते जीरो टू फाइव हो जाएगा। फिर अगर इसमें से भाग देंगे, है ना, तो zero point one two five, अगर इसमें से दो का भाग देते हैं तो zero point one two five, zero point one two five है क्या ऑप्शन में? जी हाँ, ऑप्शन आपका मिल गया कौन सा, बी आपका हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है एक तीन चार सात ग्यारह आठ की श्रृंखला में अगली श्रृंखला कौन सी है? इसकी श्रृंखला देखो पूछा गया है, इसमें से कौन सा पैटर्न बनेगा, इसमें देखिए कौन सा पैटर्न बन जाएगा, एक तीन चार सात। तो इसका मतलब अगर अगर हम सम वाले के देखेंगे सम वाला भी कोई से कोई नहीं मिल रहा है। देखिए इसका एक दूसरा यहाँ पर देख लेते हैं कि किस हिसाब से यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक प्लस तीन, एक प्लस तीन जोड़ा गया, कितना आ गया, चार आ गया, ये हो गया। अब हम लोग तीन और चार को जोड़ेंगे तो सात आ जाएगा, ये भी सही हो गया। फिर इसके बाद चार और अगर हम लोग जोड़ते हैं चार और सात को तो ग्यारह हो गया। मतलब कह सकते हैं एक दूसरी संख्या जोड़ते चले जा रहे हैं, जोड़ते चले जा रहे हैं। तो यहाँ पर आपको हो जाएगा ग्यारह प्लस अठारह, जब ग्यारह प्लस अठारह जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ एक नौ, इसका मतलब नौ वाला ऑप्शन कहीं पर है, उनतीस हो गया ना, ऑप्शन आपका डी बिल्कुल हो जाएगा, सही है। चलिए अगला निम्नलिखित में से बेमेल यहाँ पर चुनना है, बेमेल आपको चुनना है। यहाँ पर कह रहा है मालीवुड, बॉलीवुड, हॉलीवुड और आपका टॉलीवुड, ठीक है। मूवियाँ सबको पसंद होती हैं, कुछ लोगों को हॉलीवुड तो किसी को किसी किसी को यहाँ पर बॉलीवुड, किसी को टॉलीवुड। चलिए यहाँ पर देखिए तिरपन नंबर में मॉलीवुड जो होती है मलयालम भाषा में होती है, ये जो होती है ये मलयालम भाषा में होती है। बॉलीवुड जो आपकी होती है ये आपकी हिंदी भाषा की आपकी है।
टॉलीवुड जो आपकी दक्षिण भारतीय भाषा में आपकी है, ठीक है ना, भारतीय फ़िल्म उद्योग आपके हैं। जबकि यहाँ पर जो आपका कह सकते हैं हॉलीवुड है है ना, जो हॉलीवुड है ये अंग्रेजी भाषा, ये विदेशी है, ठीक है। हॉलीवुड भाषा कैसी है, ये विदेशी आपके कह सकते हैं फिल्म उद्योग आपका है, इस कारण से ये बेमेल हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए अगला निम्नलिखित में से बेमेल आपको चुनना है। यहाँ पर आपको कुछ दिए गए हैं, इन्फ्लुएंजा, टाइफाइड, मलेरिया और मधुमेह। इससे पढ़ने से आपको ये पता चला गया चारों ऑप्शन में कि टाइफाइड है ना, फिर आपका टाइफाइड, इन्फ्लुएंजा, मलेरिया, इन्फ्लुए, तो इसका जवाब डी आएगा, ठीक है, इसका जवाब डी होगा, क्योंकि इसको तो हमने कर दिया, इन्फ्लुएंजा भी मलेरिया है कहीं ना कहीं होता है, लेकिन ये किसी न किसी कमी से होता है। मधुमेह रोग जो होता है ये कमी इंसुलिन की कमी से होता है, है ना, इस कारण से ये आपका भिन्न हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका दिया है पचपन और छप्पन में, यहाँ पर पूछा गया है, कह रहा है पहाड़ी, पर्वत और सागर, इसका जो अगला पॉइंट बनेगा वो आपका कौन सा बनेगा। यहाँ पर ऑप्शन आपका पचपन में देखिए पहाड़ी पर्वत दिया है, सागर दिया है, तो इसका मतलब पहाड़ी पर्वत सागर झी झील है, महासागर है, नदी है और झरना। यहाँ पर कह सकते हैं कि जो विस्तृत रूप होता है, देखो पहाड़ी है इसको पर्वत थोड़ा विस्तृत कर दिए तो पर्वत हो जाएगा, सागर है इसको और विस्तृत रूप करेंगे महासागर बन जाएगा, तो ऑप्शन इसका बी सही कर देंगे, ठीक है। अगला है चॉकलेट, चाक, सॉरी चौक है, चॉकलेट याद आ रहा है, चौक दिया है, चौक है आपका कह सकते हैं चौक है श्यामपट में, जो आपको तो श्यामपट मतलब होता है बोर्ड, उसमें लिखते हैं। पेंट ब्रश दिया है और पेंट ब्रश से हम लोग क्या करेंगे भाई, यहाँ पर छप्पन नंबर में पेंट ब्रश में क्या बनाते हैं, कागज़ है, कैनवास है, कलम है और का पेंसिल हो जाएगा छप्पन वाले में। तो श्याम पर चॉकलेट से लिखा जाता है, उसी प्रकार कैनवास पर पेंट ब्रश से आकृति बनाई जाती है, है ना, कैनवास, इसका ऑप्शन कौन सा बनेगा, बी आपका हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये क्वेश्चन आपके हुए, ठीक है ना। पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी करिएगा और डेली क्लासें आपकी होती हैं। धन्यवाद, राधे राधे।
Now connected to desktop J03.